हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड HBSE का क्लास 12th का जो है सोशियोलॉजी समाज शास्त्र का जो है आपको पेपर कराने वाला हूं, सैम्पल पेपर 2023-24 के सेशन के लिए। शुरू करते हैं वीडियो को। मैं हूं अजय और आप देख रहे हैं CCL class. लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले बता दूं, अगर आपको क्लास 12th के किसी भी सब्जेक्ट के सैम्पल पेपर सॉल्यूशन की वीडियो देखनी है तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक दे रखा है, वहां से देख सकते हो। और अगर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए फाइनल एग्जाम के लिए तो उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर आपको पेपर्स, सैम्पल पेपर या ओल्ड पेपर डाउनलोड करने हैं किसी भी सब्जेक्ट के PDF में विद आंसर की, तो वो यहाँ पे मिल जाएंगे इस वेबसाइट पे cclchapter.com। Google पर विजिट करके देख लेना इस वेबसाइट को। वीडियो के लास्ट में विजिट करके भी बता दूंगा कैसे करना है, ठीक है। शुरू करते हैं फिलहाल पेपर को। हमारा जो पेपर है सोशियोलॉजी का वो आएगा 3 घंटे का, 80 नंबर का पेपर होगा, जिसमें हमको टोटल 38 क्वेश्चन दिए जाएंगे, जिसमें शुरू के 20 क्वेश्चन आपको जो है एक एक नंबर के दिए जाने वाले हैं। और खुशी की बात यह है सारे के सारे होंगे MCQ, ठीक है। तो इससे बढ़िया, इससे आसान पेपर हो भी नहीं सकता, जिसमें आपको आंसर ढूंढना ही नहीं है, आपके सामने लिखा हुआ बस पहचानना है कि आंसर सही कौन सा है। अब आगे बढ़ते हैं और पेपर देखते हैं, सोल्व करते हैं, समझते हैं। पार्ट 1, भाग 1। मैं दोनों मीडियम में कराऊंगा ताकि किसी भी मीडियम के स्टूडेंट हो तो उनको दिक्कत ना हो। बाकी आप कमेंट में मेरे को ये चीज़ ज़रूर बताना कि आपने जो सोशियोलॉजी आप पढ़ रहे हो तो वो कौन से मीडियम में ले रखे हैं, हिंदी मीडियम में या इंग्लिश मीडियम में, ठीक है। बाकी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी इसके जल्दी ही आएंगे, इस सब्जेक्ट के काम कर रहे हैं इसके ऊपर, तो जल्दी ही इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आपको अवेलेबल करा दिए जाएंगे फाइनल एग्जाम के लिए। चलो देखते हैं पहला क्वेश्चन। उपनिवेशवाद ने अपने किस शत्रु को जन्म दिया? राष्ट्रवाद, भाषावाद, जातिवाद, औद्योगिकरण। Which enemy did colonialism give rise to? किसको जन्म दिया? नेशनलिज्म, लिंग्विस्टिक्स, कास्टिज्म, इंडस्ट्रियलाइजेशन। तो किसको जन्म दिया था इन्होंने? इन्होंने दिया था राष्ट्रवाद को जन्म, नेशनलिज्म को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनुष्य सदैव गरीबी में जीने हेतु पैदा हुआ है, यह कथन किसका है? हर्बर्ट स्पेंसर का, एडम स्मिथ का, कार्ल मार्क्स का, रॉबर्ट माल्थस का। Man is born to live in poverty forever, whose statement is it? ये स्टेटमेंट किसकी है? Herbert Spencer, Adam Smith, Karl Marx, Robert Malthus. तो इनमें से ये स्टेटमेंट किसकी है? देखो वैसे तो एक चीज़ बता देता हूँ, इसकी ये जो स्टेटमेंट है कार्ल मार्क्स की है, लेकिन इसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है, ये चीज़ ध्यान रखना। ये वाला जो क्वेश्चन हमसे पूछा गया है एग्जाम में, इस वाले क्वेश्चन में कोई ऑथेंटिक जो है जवाब नहीं है। हो सकता है आपकी बुक में आंसर दे भी रखा हो एग्जैक्टली, अगर बुक में आंसर जो भी दे रखा है वो देख लेना। फिलहाल जो मैंने आंसर देखा है गूगल वगैरह कहीं पे भी, वो ये आंसर हमको दिखा रहे हैं, लेकिन इसकी भी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं दे पा रहा है कि भाई आंसर सही है या नहीं है या क्या मामला है।
अगर आपकी बुक में जो भी आंसर दे रखा है वो क्रॉस चेक जरूर कर लेना इस वाले स्टेटमेंट को, इस वाले क्वेश्चन को। अगर आंसर दे रखा है, नहीं दे रखा है तो फिर कार्ल मार्क्स रख लेना, जो कि ज़्यादातर जगह हमें यही मिल रहा है, क्योंकि इस पर कोई ऐसा नहीं है ना, कोई फैक्ट वाली स्टेटमेंट नहीं है, ऑथेंटिक स्टेटमेंट नहीं है कहीं पे भी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संस्कृतिकरण की अवधारणा किसने दी थी? Who give the concept of Sanskritization? तो इसको किसने दिया था? इसको दिया था MN Srinivas ने। The wealth of nation, ये जो किताब है the wealth of nation, ये इसके लेखक कौन है, ऑथर के बारे में पूछा जा रहा है हमसे। तो इसके ऑथर हैं एडम स्मिथ। Adam Smith. सामाजिक संसाधन पूंजी के किस रूप में विभाजित नहीं किए जा सकते? Social resources can not be divided into which form of capital? आर्थिक, सांस्कृतिक, धार्मिक, सामाजिक। Economic capital, cultural, religious, social. तो कौन सी कैपिटल है वो? वो है रिलीजियस कैपिटल, यानी धार्मिक पूंजी में जो है डिवाइड नहीं किए जा सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सामाजिक इकाइयों की वह श्रेणी जो कि ना तो पुरुष है और ना ही स्त्री, स्त्री के रूप में रेखांकित की जाती है, क्या कहलाती है? What is the category of social units which are neither defined as male nor female? ना वो पुरुष है ना वो महिला है, तो उसको हम क्या कहते हैं? थर्ड जेंडर कहा जाता है। बी ऑप्शन रहेगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अस्पृश्यता के तीन आयाम में निम्न में से कौन सा नहीं है, वो हमको बताना है। Which of the following is not one of the three dimensions of untouchability? छुआछूत वाली जो बात होती थी, तो वो जो है अस्पृश्यता कहते हैं आजकल, वैसे इसको पहले छुआछूत कहा जाता था इसको लोकल में। तो ये जो है इसमें क्या नहीं है, नहीं वाला पूछा गया है हमसे, तो वो क्या है? इक्वालिटी, बराबरी का दर्जा उसमें नहीं था किसी को भी। राज्य एक ऐसा निकाय होता है जो एक विशेष क्षेत्र में विधि सम्मत एकाधिकार का सफलतापूर्वक दावा करता है। यह कथन किसका है? ये बात कही थी किसी ने, किसने कही थी? State is such a body which successfully claims a legal monopoly in a particular area. Whose statement is this? ये स्टेटमेंट किसकी है? ये स्टेटमेंट है मैक्स वेबर की। ए ऑप्शन रहेगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। स्वतंत्रता के पश्चात भी भारत बड़े बड़े प्रांतों में, जिन्हें प्रेसिडेंसी कहा जाता था, बटा हुआ था। निम्न में से कौन सी प्रेसिडेंसी नहीं थी? Even after independence India was divided into large provinces, जिसको प्रांत या प्रेसिडेंसी कहते हैं हम, called presidencies. Which of the following was not a presidency? इनमें से प्रेसिडेंसी कौन सी नहीं थी? तो वो थी दिल्ली नहीं थी, बाकी सारी प्रेसिडेंसियां बनी हुई थी उस टाइम पे।
कौन सी प्रणाली के अंतर्गत सामान्यतः निर्धारित प्रश्नों को अपेक्षाकृत बड़ी संख्या में लोगों से पूछा जाता है? यानी कि आपके घर में जैसे आते हैं ना भाई साहब, तुम्हारा नाम, तुम्हारा आधार कार्ड, जन्म पत्री, फलाना, तो वो क्या होता है उसमें आप अकेले से नहीं पूछ रहे, बहुत सारे लोगों से पूछा जाता है, तो उसको हम क्या कहते हैं? सर्वे कहते हैं। Survey under which system generally set questions, यानी कि एक निर्धारित क्वेश्चन होता है, आपका नाम क्या है, आपके बच्चे हैं तो कितने नाम, आपके कितने बच्चे हैं, क्या नाम है, वो सेट ऑफ क्वेश्चंस होते हैं लिमिटेड वाले, फिक्स क्वेश्चन है। और asked to a relatively large number of people, जो कि बहुत सारे लोगों से पूछा जाता है, उसको हम सर्वे बुलाते हैं। निम्न में से सार्वजनिक परिवहन का साधन कौन सा नहीं है? तो इनमें से कौन सा साधन नहीं है सार्वजनिक का, यानी पब्लिक ट्रांसपोर्ट का? आसान सा क्वेश्चन है तो तुम खुद ही बता दोगे। हाँ, मोटरसाइकिल। बाकी देखो मेट्रो में, लोकल बस, रेलगाड़ी में बहुत सारे लोग जाते हैं, मोटरसाइकिल पे आप खुद से जाते हो, प्राइवेट ट्रांसपोर्ट है वो, not public transport. Next question देखते हैं, किसी घटना को देखकर उसका अध्ययन करने की विधि क्या कहलाती है? What is the method of studying an event by observing it? तो ऑब्जर्व करके हम क्या करते हैं? ऑब्जर्वेशन, तो अवलोकन कहा जाता है उस विधि को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सन 1960 में किस अंग्रेज व्यापारी ने हुगली नदी के किनारे से लगे तीन गांव कलकत्ता, गोविंदपुर और सुतानुती को पट्टे पर लिया था? In the year 1960, which English businessman took three villages Kolkata, Govindpur and Sutanuti on lease on the bank of river Hooghly? Hooghly नदी के किनारे पर लिया था। तो किसने लिया था वो? लिया था जॉब चार्नोक ने। अब एक चीज मस्त फैक्ट बताता हूँ तुमको, ये जो डेट दी गई है ये गलत है, असली डेट थी 1690 और ये जो है जिन्होंने पेपर बनाया है उनसे मिसटाइप हुआ है, 1690 आएगा ना कि 1960। ठीक है, 1690 में जो है ये इस बंदे ने ये तीन जो है कह सकते हो उस टाइम पे जगह है लीज पे ली थी, ना कि 1960 में, क्योंकि 1947 में तो देश ही आज़ाद हो गया था, तो अंग्रेजों को हम लीज पे देंगे क्यों जब गुलाम होके हम छुट के आए हैं। तो यहाँ पे टाइप में बस 9 का 6, 6 का 9 बना दिया इन्होंने गलती से, 1690 ध्यान रखना इसका, ठीक है, अगर एग्जाम में आ भी जाए तो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the source of knowledge पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book the source of knowledge? Source of knowledge जो बुक है इसके लेखक कौन है? और कमाल की बात बताऊं तुमको, ऑप्शन ही गलत है, क्योंकि एक्चुअल में जो नाम आना था ना इनमें से कोई नहीं है। जो ये बुक है इसके ऑथर है हमारे Andrea, ANDREA, Andrea Kern, KERN, ठीक है। तो ये है इसके ऑथर, ना कि इनमें से कोई सा भी नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो कहीं तुम इनमें अटके रहो। एक आध क्वेश्चन देखो सैंपल पेपर में इन्होंने गड़बड़े कर रखी है, मैं समझता हूँ, लेकिन आपको जो फाइनल पेपर मिलेगा उसमें कोई गड़बड़ आपको नहीं मिलेगी, क्योंकि उस पेपर को कई टीचरों से चेक करवाया जाता है पहले कि पेपर सही बना हुआ है या नहीं बना हुआ। ये तो सैंपल पेपर बोल देते हैं भाई तू बना दियो, बना के लॉन्च कर देते हैं, ऐसा चलता है इनमें, तो इनमें गड़बड़े मिलती हैं हमको, ठीक है। तो इसकी टेंशन मत लेना तुम।
फाइनल पेपर बिल्कुल मस्त मिलेगा। हरित क्रांति का दूसरा चरण कब शुरू हुआ? तो कब हुआ था दूसरा चरण शुरू? When the second phase of green revolution start, तो वो हुआ था 1960 में, और 1960 से 1970 के बीच में शुरू हुआ था, 60 में, 70 में वो खत्म हो गया था second phase of green revolution, जिसको हम पॉपुलरली इसी फेज को जानते हैं ग्रीन रिवोल्यूशन के टाइम पे। भारत में उदारीकरण की नीति कब अपनाई गई? When was the policy of liberalisation adopted in India? तो कब अपनाई गई थी? 1990 के दशक में। वैसे एग्जैक्ट डेट बताऊं तो 1991 में अपनाई गई थी एग्जैक्ट ईयर, लेकिन यहाँ पे देखो दशक में दिया हुआ है, राउंड ऑफ 10 डीजे जो 10 ईयर्स हैं उनको राउंड ऑफ किया हुआ है यहाँ पे। तो 1980 के दशक में, सॉरी 1990 के दशक में जो है अपनाई गई थी, ऐसे एग्जैक्ट ईयर है 1991, ठीक है। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय भारत में कुल कितने रेडियो स्टेशन थे? How many radio stations were there in India at the time of independence? आज़ादी के टाइम कितने थे? 6 थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा 17th के बाद 18th question आता है। भारत का सबसे पहला लंबे समय तक चलने वाला सोप ओपेरा कौन सा था? यानी कि एक गाना वा टाइप का होता है कुछ शायद ये। Which was the first long running soap opera of India? तो ये कौन सा था? हम लोग, हमें नहीं पता, मैंने नहीं सुना, तो बस ऐसे ही टून बना रहा हूँ मैं भी, हम लोग होगा कुछ, तो ये है आंसर हमारा हम लोग। ये सबसे ज़्यादा लंबे टाइम का कुछ बना हुआ था, म्यूजिक होगा मेरे हिसाब से तो। भारतीय राष्ट्रवादियों के लिए स्वतंत्रता का प्रथम संग्राम था, पहली लड़ाई जिसको सब जानते हैं, पता होगा यार, 1947 की, नहीं नहीं धोखे में मत रहो, 1857 की। देखो यहाँ पे 1857 की पहली लड़ाई हुई थी जब देश के सारे जो रियासतें थी इकट्ठी होकर अंग्रेजों के विरुद्ध लड़ी थी और फिर हार गई क्योंकि अपने लोग दगाबाज निकले थे। तो ये थी पहली लड़ाई, first war of independence of Indian nationalist, देश को आज़ाद करने के लिए पहली लड़ाई लड़ी गई थी इकट्ठे होके, वो थी 1857 की। ये तो आसान है, तुम आराम से पहचान लोगे। उसके बाद तो लड़ाइयों पे लड़ाइयाँ होती ही रही है ना, बहुत सारी हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। उत्तरी पहाड़ियों की एक महिला गुफियालो कौन से आंदोलन से में भाग लेकर मशहूर हो गई थी? Gufialo, a woman from northern hill, become famous by participating in which movement? कौन सी मूवमेंट में भाग लिया था? चिपको मूवमेंट, जिसमें पेड़ों को बचाने के लिए पेड़ों से महिलाएं चिपक जा रही थी कि इनको मत काटो। वैसे इसका एग्जैक्ट नाम गुफिलो नहीं है, कुछ और नाम था और जो कि मेरे को भी ध्यान नहीं है, बट ये एग्जैक्ट नाम नहीं है, इसको बाद में दिया गया था ये नाम, पता नहीं क्यों दिया था, बट बाद में दिया गया था ये नाम इसको। तो इस में ये काफ़ी फेमस हो गई थी और जब इसको ये नाम मिला था चिपको मूवमेंट में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आएंगे, सेक्शन बी आएगा पार्ट 2। देखो शुरू के जो 20 क्वेश्चन मिलेंगे एमसीक्यू टाइप के मिलेंगे और ज़्यादा डिफिकल्ट भी नहीं आएंगे, अगर तुमने पढ़ रखा है तो ठीक ठाक क्वेश्चन आएंगे। ऑथर का नाम जरूर आएगा, ऑथरों के जो भी नाम आपकी बुक में दे रखे हैं उनको पढ़ लेना, उनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर मिलेगा। एक और चीज़ रिकमेंड करूँगा मैं आपको, अगर आपको तैयारी सोशियोलॉजी की बहुत ही बढ़िया तरीके से करनी है, वो क्या है, आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को सोल्व कर लेना है, सारे के सारे जितने भी मिले। अब बोलोगे सर मिलते नहीं है, देखो वीडियो को पूरी देखो, मैं सारी चीज़ें बताऊंगा, वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा पेपर वगैरह कहाँ से मिलेंगे, कैसे होगा सारा मैटर, ठीक है। अब पार्ट 2 आ गया हमारा। पार्ट 2 के अंदर आपको जो है 2-2 नंबर के क्वेश्चन मिलेंगे, ये आपको बुक से ही करने इनके जो है, क्योंकि ऑफिशियली आंसर की नहीं दी है, और अगर पूरी वीडियो के आंसर की बनाऊंगा तो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं बन पाएंगे फिर टाइम से, इनके आंसर आप कर लेना। बाकी मैं कोशिश करूँगा एनालाइज करके पूरा अच्छे से अरेंज करके आपको दूँ सारी चीज़ें, तो इनके जो है आंसर्स आपको करने हैं। फिलहाल मैं बस दिखा सकता हूँ इन क्वेश्चन को, एमसीक्यू मैंने आपको करा दिए हैं। अब इसमें जो है ना यहाँ पे ऐसे दो नंबर के क्वेश्चन आएंगे, और ध्यान रखना किसी भी क्वेश्चन में ऑप्शन नहीं दिया जाएगा, अल्टरनेट क्वेश्चन नहीं मिलेगा। उसके बाद आएगा पार्ट सी, जिसके अंदर 4 नंबर के आपको क्वेश्चन दिए जाएंगे। अब यहाँ पे जो है देखो इन्होंने यहाँ पे ये जो लिखे हुए हैं ना, ये इन पे ध्यान दो। यहाँ पर इन्होंने बता रखा है कि 2-2 नंबर के जो है एक पोर्शन है, जैसे what is project work, explain the survey system. तो ये प्रोजेक्ट वर्क अगर आपने लिख दिया तो 2 नंबर मिलेंगे, और सर्वे सिस्टम लिख दिया अकेला तो 2 नंबर मिलेंगे, दोनों को लिख दिया तो 4 नंबर मिलेंगे। ये चीज़ यहाँ पे साइड में वो चीज़ हाईलाइट करी जा रही है, कहीं आप इसमें कन्फ्यूज हुए रहो कि ये क्या लिखा हुआ है। तो ऐसे आपको जो है क्वेश्चंस मिलेंगे। उसके बाद इसमें ऑप्शन नहीं मिलेगा, सेट डी आएगा। सेट डी मैं करा देता हूँ, सेट डी कह रहा हूँ, सॉरी पार्ट डी। तो पार्ट डी के अंदर क्या मिलेगा आपको, जो है बड़े क्वेश्चन मिलेंगे 6 नंबर वाले, और इसमें आपको एक पहरा दिया जाएगा, इस पहरे को पढ़ना है, ठीक है। राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा का विरोध करते हुए न केवल मानवीय व प्राकृतिक अधिकारों से संबंधित आधुनिक सिद्धांतों का हवाला ही नहीं दिया, बल्कि उन्होंने हिंदू शास्त्रों का भी संदर्भ दिया। शिक्षा की नई प्रणाली के में आधुनिक और उदारवादी प्रवृत्ति थी। यूरोप में हुए पुनर्जागरण, धर्म सुधार आंदोलन और प्रबोधन आंदोलन से उत्पन्न साहित्य को सामाजिक विज्ञान और भाषा में शामिल किया गया। इस प्रकार के ज्ञान में मानवतावादी, पंथ निरपेक्ष और उदारवादी प्रवृत्तियां थी। अब ऐसे ही जो है ना आपको पूरा पढ़ लेना है, ठीक है। और अब ये ऐसे पढ़ लेना, अच्छे से समझ भी लेना। उसके बाद में क्या करना है, यहाँ पे आपसे 6 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अब की बारी दे रहे हैं, I think ये पहले नहीं आता था। जो भी है, राजा राम मोहन राय ने सती प्रथा के विरोध में किसका संदर्भ दिया? कंदुकरी में लिखे लेख ग्रंथों को भी अनुवादित किया, किसके लेखों को अनुवादित किया? ये जो भी टॉपिक्स मिलेंगे आपको, इनके आंसर, मोस्ट ऑफ क्वेश्चंस के आंसर आपको इस पहरे में से मिल जाएंगे।
ठीक है। जैसे यहाँ पे the text of the Hindu law के लेखक कौन है, तो यहाँ पे बता रखा है the text of Hindu. इसमें जो है ना आपको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना है। जैसे रानाडे ने विधवा विवाह के समर्थन में शास्त्रों का संदर्भ देते हुए ये किताब लिखी, ठीक है, तो किसने लिखी, रानाडे ने। तो ऐसे करके आपको बस नाम लिखना है रानाडे ने, ऐसे करके आपको इनको पढ़ना है अच्छे से इस वाले पहरे को। The source of knowledge में क्या देखा जा सकता है, ये the source of knowledge में नव्य न्याय के तर्कों को देखा जा सकता है। उन्होंने जूलियस हक्सले, इतना बड़ा देखो, चाहो तो यहाँ तक लिख लो, चाहे यहाँ तक लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है, एक नंबर का है, मिल जाएगा आपको एक नंबर, ठीक है। तो ऐसे आपको ऊपर पहरा दिया जा रहा है और उसी पहरे के नीचे जो क्वेश्चन है, जैसे इंग्लिश में करते हो यार तुम अनसीन पैसेज, ऊपर पहरा नीचे उत्तर करने, वही सेम चीज़ है यहाँ पे भी। इनके प्रश्नों के उत्तर ऊपर पहरे में मिल जाएंगे। 6 नंबर का एक क्वेश्चन आएगा और उसके बाद में जो है आगे दूसरे टाइप के क्वेश्चन आएंगे, लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है। इसमें आपको अल्टरनेट क्वेश्चन भी दिए जाएंगे जो कि आपके लिए थोड़ी राहत का काम देंगे। और ऊपर वाला तो आसान ही है वो जिसमें 6 नंबर लाने, मतलब कि टोटल 2 क्वेश्चन तो लॉन्ग वाले आपको करने हैं जो कि एग्जाम में आएंगे, और एक आएगा पहरे टाइप में जो कि आप आराम से कर लोगे। 20 आएंगे एमसीक्यू और बाकी जो है 3, 4 नंबर और 2 नंबर वाले क्वेश्चन देखने को आपको मिलने वाले हैं। तो इस तरीके से आपका कुछ फाइनल पेपर रहेगा मार्च 2024 का। अब देखो मैं बता देता हूँ आपको कुछ काम की चीज़ें जो आपको हेल्प आउट करेंगी। वो क्या है, आपको जो है गूगल पे जाना है, ब्राउज़र पे, और वेबसाइट खोल लेनी है cclchapter.com। आप लिख लो, ये नाम लिख के सर्च कर लेना CCL chapter, तो ऊपर ही वेबसाइट आ जाएगी। अब आपको अगर क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने हैं, यहाँ पर 16 से 23 तक के सारे पेपर मैंने अपलोड कर रखे हैं, तो अगर आपको चाहिए वो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे PDF में। अगर ये जो सैम्पल पेपर है ये आपको डाउनलोड करना है, मॉडल पेपर, वो यहाँ पे मिल जाएगा। देखो आपके जो प्राइमरी सब्जेक्ट हैं, प्राइमरी सब्जेक्ट का माने कि जैसे हिंदी, इंग्लिश जो भी आपने ले रखा है, तो वो जो सब्जेक्ट है उनकी आंसर की बोर्ड ने साथ में प्रोवाइड कराई थी अब की बार, तो उन सभी पेपरों की सब्जेक्टों के आंसर की मिलेगी। सोशियोलॉजी की आंसर की है, लेकिन वो पता नहीं कौन से पेपर की बना के दे दी उन्होंने, मतलब आंसर की कुछ और है, पेपर की कुछ और है, लेकिन जो भी है उस आंसर की को भी आप पढ़ सकते हो, उसमें क्वेश्चन साथ में लिखे हुए हैं तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। उसमें लॉन्ग क्वेश्चन है आंसर की में, जो आंसर की यहाँ पे ऐड ऑन कर रखे हैं ना मैंने मॉडल पेपर में, उसमें आपके लॉन्ग क्वेश्चन टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे, उनको भी पढ़ सकते हो। और अगर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने हैं वो आपको यहाँ से मिल जाएंगे। देखो अभी तक लिखे नहीं है सोशियोलॉजी के, जैसे ही लिख जाएंगे यहाँ पे अपडेट हो जाएंगे इस वाले सेक्शन में, ठीक है। और अगर कोई पेड मटेरियल वगैरह हम लॉन्च करते हैं वो यहाँ पर मिलेगा, उसके रिगार्डिंग आप चेक भी कर सकते हो, या हम अपडेट भी यूट्यूब के ऊपर आपको दे दिया करेंगे। ये सारी चीज़ें आपको इस वेबसाइट पे मिल जाएंगी। हरियाणा बोर्ड का जो भी सिलेबस है, जो भी सारी चीज़ें हैं, पेपर हो गया, design, result, update, admit card, कुछ भी आएगा वो सारा इस वेबसाइट पर हम प्रोवाइड कराते हैं आपको टाइम टू टाइम, बिल्कुल मतलब जैसे ज़रूरत होती है तभी हम प्रोवाइड करा देते हैं उसको, ठीक है। तो इस वेबसाइट पर विजिट कर लिया करो, काम आएगी आपके एग्जाम टाइम में भी। मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।